चुलिए दोस्तों आज एक बहुत ही मज़ेदार एक्स्प्रिमेंट हम लोग करेंगे शायद आपने पहले देखा हो नहीं देखा हो लेकिन मुझे यह लग रहा है कि बहुत पसंद आएगा यह वीडियो आपको यह एक्स्प्रिमेंट आपको यहां आप देख रहे हैं वायर से बना एक स्प्रिंग है और वायर से ही बना हुआ एक लेटर आप देख रहे हैं अब मैं इस वायर को या स्प्रिंग को डिफॉर्म कर देता हूं उसका आकार ही बदल देता हूं अब यह देखिए अब यह जो वायर है इस वायर को भी मैं उसका आकार पुरी तरह से बदल देता हूं अब यहां पर देखेंगे आप इस प्रिंग की जो वायर थी उस वायर को मैं अब इस पानी में डालता हूं और उपर से पुरसा गरम पालता हूं क्या देखा आपने अब यह जो वायर मैंने रखी थी जिसका आकार भी पुरी तरह से डिफॉर्म कर दिया था अब उसने अपना शेप ले लिया है और आप देख रहें फिर से होटी होट कुछ मेटल ऐसे होते हैं जिनको प्रक्रिया करने के बाद वो अपना शेप रीगेन कर सकते हैं और इसलिए ऐसे मेटल्स को कहा जाता है शेप मेमरी मेटल इसको कहा जाता है जो अपने शेप को आकार को मेमराईज कर सकते हैं याद रख सकते हैं तो आपने देखा किस तरह से जब उनको डिफॉर्म किया गया डिफॉर्म करने के बाद उसका शेप पूरी तरह से बिगाड चुके थे लेकिन जैसे ही उसके उपर गरम पानी मैंने डाला गरम पानी डालने के बाद वो फिर अपना शेप रिगेन कर चुके हैं देखिए कितना अच्छा है शायर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा हो और ये प्रयोग भी आपको बहुत पसंद आया हो बहुत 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 बन्य वदाब के